यहाँ पे मैंने ये लहंगा बना रखा है, ये इस जगह जो लहंगा बना रखा है इस घेर के अंदर यहाँ पे अपने ये जो लेस है, ये यहाँ पे ये bijiya Lace है, इसके ऊपर यहाँ पे गोटे की एक पट्टी लगी हुई है और उसके बाद में यहाँ पे इसके अंदर जिगजैग है। और अब इस लेस को हमें यहाँ पे डायरेक्ट ऊपर नहीं लगाना है, इसको हमें यहाँ पे लगा के और अंदर की तरफ ये पलटी देनी है। और यहाँ पे ये जो बारीक बारीक जिगजैग है ये दिखेंगे यहाँ पे नीचे की साइड में। अब इसको हम यहाँ पे इस तरीके से लगा के और अंदर की साइड में फोल्ड भी कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे मार्जिन बहुत कम है इस लेस के अंदर, इसीलिए हम इसको यहाँ पे डायरेक्ट फोल्ड नहीं करेंगे। और अगर हम इसको डायरेक्ट फोल्ड कर देंगे तो बाहर की साइड में दोस्तों फिनिशिंग नहीं दिखेगी। तो इसीलिए हम यहाँ पे एक जो ये अस्तर है, इस lehenge के अंदर मैंने हर एक कली के अंदर अस्तर लगा रखा है। इस lehenge के अंदर सारा मार्जिन यहाँ पे पीछे भी नहीं है और यहाँ पे बाहर की साइड में भी नहीं है, सारा मार्जिन इसके अंदर के साइड में रह गया अस्तर के बीच में। और इसी तरीके से यहाँ पे मैंने सारी कलियों में यहाँ पे ये अस्तर लगा के इसमें अटैच कर लिया है। और इसके बाद यहाँ पे जो इसका अस्तर बचा है दोस्तों, अपने पास ये अस्तर भी है, ये इस जगह अपने पास अस्तर है। अब इस अस्तर में से हमें यहाँ पे तीन इंच चौड़ी यहाँ से एक पट्टी कट करनी है। और ये पट्टी हम जो अपना ये लहंगा है, इस lehenge का जितना घेर है इस lehenge का घेर नाप लेंगे। इस जगह ये काफ़ी ज़्यादा घेर है, ये आपको मैं घेर नाप के बता देता हूँ। चार मीटर यहाँ पे इसका घेर है अपने पास। तो अब हमें यहाँ पे जो ये अस्तर है, इस अस्तर में भी हमें चार मीटर यहाँ पे टोटल पट्टी कट करनी है। उस पट्टी को हम जोड़ लगा के लंबी कर लेंगे। और यहाँ पे दोस्तों इस lehenge की अगर आपको स्टिचिंग भी सीखनी है तो मैंने अपने चैनल पे वीडियो बना रखी है, आप प्लेलिस्ट भी चेक कर सकते हैं चैनल पे जाके। उस lehenge के अंदर भी यहाँ पे मैंने हर एक कली के अंदर अस्तर लगाया है और बस उस lehenge के अंदर मैंने हर एक कली के अंदर क्लाउड कट दिया है। तो दोस्तों उधर से आप लहंगा बनाना और भी नई नई डिज़ाइन के lehenge बनाना सीख सकते हैं। अब यहाँ पे हमारे पास जो अस्तर है, इस अस्तर में से पट्टियाँ कट कर लेते हैं। अब अपने पास और अस्तर है, इसके अंदर से भी हम एक और पट्टी कट कर लेते हैं। यहाँ पे दोस्तों तीन इंच की चौड़ाई में मैंने यहाँ पे काफ़ी पट्टियाँ कट कर ली है। अब इन पट्टियों के अंदर जोड़ लगा के और इन पट्टी को लंबी कर लेते हैं हम। यहाँ पे दोस्तों इन पट्टियों के अंदर मैंने जोड़ लगा लिया है। अब जोड़ लगाने के बाद में यहाँ पे ये जो घेर है, इस घेर के बराबर रख के ये पट्टियाँ नाप लेते हैं। इस जगह से ये यहाँ पे डबल फोल्ड है ये लहंगा इस जगह, और इसकी एक फोल्डिंग यहाँ पे इस जगह कर लेते हैं। तो यहाँ पे टोटल चार कपड़े हैं, एक के नीचे एक। ये इस जगह lehenge का घेर है, इसके यहाँ पे इस पट्टी को रखेंगे।
तो इस lehenge के अंदर यहाँ पे ये फोर फोल्ड है कपड़ा इस जगह से, तो इसके अंदर भी हम यहाँ पे एक फोल्डिंग ऐसे करेंगे, इस जगह इसको ऐसे करके और इस जगह से एक बार और नाप लेते हैं इसको खोल के। तो यहाँ पे ये जो पट्टी रहेगी ये पूरी घेर में आ जाएगी, यहाँ पे फ्रंट और बैक दोनों घेर के अंदर आ जाएगी ये पट्टी इस जगह से। ये यहाँ पे एक्स्ट्रा है, इसको हटा लेते हैं हम। अब इसके बाद में ये जो पट्टी हमने कट करी है इसके अंदर दोस्तों हमें lehenge में यहाँ पे कैनवास की पट्टी नहीं लगानी है। अगर हमें कैनवास की पट्टी लगानी होती तो यहाँ पे इसके अंदर हम कैनवास लगाते और फिर उसके बाद में इसके अंदर यहाँ पे ये लेस लगाते। और अब इस पट्टी को यहाँ पे रखने के बाद में ये यहाँ पे ये जो लेस है, इधर से ये लेस इधर से सीधी है, ये यहाँ पे इसके ऊपर गोटा लगा हुआ है, तो इस लेस को हमें इसी तरीके से यहाँ पे रखना है और इसकी साइड में ये इधर की साइड में मार्जिन रखना है। और जब ये हम उसके अंदर लगाएंगे तब ये यहाँ पे सारा मार्जिन अंदर की साइड में चल जाएगा और ये जो जिगजैग है ये केवल दिखते रहेंगे। तो इसके अंदर हमें यहाँ पे इस जगह से यहाँ पे रखना है, इस जगह रख के और यहाँ पे ये सिलाई लगानी है। यहाँ पे ये सिलाई लगा के और इसको आगे तक लगा देंगे। अब इसको लेके चलते हैं मशीन पे और ये लेस आपको मैं मशीन पे लगा के बताता हूँ। अब यहाँ पे इस पट्टी को इस तरीके से रखेंगे और उसके बाद में ये जो लेस है इस लेस को ऐसे पकड़ के और यहाँ पे रखेंगे। इधर से ये जो जिगजैग है इधर की साइड में रखना है। और अब ये जो हम सिलाई लगाएंगे ये सिलाई हम इस जगह लगाएंगे। यहाँ पे ये जो इस लेस के ऊपर यहाँ पे ये पट्टी लगी हुई है, इस पट्टी के यहाँ पे जहाँ से ये जिगजैग एंड हो रहे हैं उसी जगह पे यहाँ पे ये सिलाई लगाएंगे। सिलाई को हम यहाँ पे बड़ा कर लेंगे और अब इसके बाद में यहाँ पे इसके आगे से आगे इसको रख के और इसके ऊपर सिलाई लगाएंगे। मार्जिन हमें आगे तक इतना ही दबाना है। यहाँ पे दोस्तों इसके अंदर मैंने ये लेस इस जगह अटैच कर दी है। अब इसके बाद में जब हम इसके अंदर लगाएंगे तो ये इस जगह से ऐसे फोल्ड हो जाएगा और सारा मार्जिन अंदर की तरफ चल जाएगा। और अब इसके बाद यहाँ पे हमें इस जगह से इतना आधा इंच की एक्स्ट्रा पट्टी हमने रखी थी, वैसे हमें ये दो इंच की चौड़ी पट्टी लगानी है, लेकिन यहाँ पे मैंने इसको तीन इंच पे कट करा है। आधा इंच इधर दब गया है और आधा इंच हमें इधर की साइड में दबाना है। इसके लिए हम यहाँ पे इसमें इस तरीके से फोल्ड करके और एक किनार वाली सिलाई लगाएंगे और यहाँ पे हम इस किनार की सिलाई के अंदर नम रखेंगे। इसमें दोस्तों कलियों वाला लहंगा है, अगर यहाँ पे अम्ब्रेला लहंगा होता तो उसके अंदर भी हम यहाँ पे किनार वाली सिलाई लगाते और उसके अंदर नम रखते।
इसमें हम इसीलिए नम रखते हैं दोस्तों क्योंकि यहाँ पे जो ये कलियों वाला लहंगा होता है उसके अंदर यहाँ पे ये इस जगह से साइड ये जो घेर है इसके अंदर यहाँ पे गोलाई होती है, घेर घूमता है इसमें। इसके अलावा दोस्तों जो यहाँ पे बॉक्स प्लेट और प्लेट्स वाला और बारीक सलवट वाला जो लहंगा होता है उसके अंदर हमें यहाँ पे नम वाली सिलाई लगाने की ज़रूरत नहीं होती है। उसके अंदर हम यहाँ पे बिल्कुल इसको सीधा रखते हैं क्योंकि उसका घेर यहाँ पे चारों तरफ से बिल्कुल सीधा होता है, यहाँ पे गोलाई नहीं आती है उस lehenge के घेर में। यहाँ पे हम इसको इस जगह से जहाँ से हमने लेस लगाई थी उधर से इधर से हम इसकी इधर पीछे की साइड में फोल्डिंग करके और यहाँ पे इस जगह ये किनार वाली सिलाई लगाएंगे और यहाँ पे हम पीछे एक उंगली रखेंगे ताकि यहाँ पे ये इस जगह से गोलाई आ जाए इसके अंदर भी। यहाँ पे मैंने आपको जो ये नम वाली सिलाई बताई है ये इस जगह से यहाँ पे गोलाई आ जाएगी इसके अंदर। जो लहंगा होता है उसके अंदर भी ये यहाँ से गोलाई होती है। अब इसके बाद में भी अगर यहाँ पे नम नहीं रहेगा तो यहाँ पे इसके अंदर हम बारीक बारीक प्लेट्स डालेंगे इसके अंदर। अब ये जो लहंगा है इस lehenge को यहाँ पे रखेंगे और ये यहाँ पे ये जो साइड वाली सिलाई लगी हुई है जिधर नाड़ा लगेगा उस हिस्से को यहाँ पे रखेंगे। ये यहाँ पे नाड़ा लगेगा इस हिस्से को, ये यहाँ पे ये जो जोड़ है इस जोड़ को यहाँ पे रखेंगे। इस जोड़ को यहाँ पे रखने के बाद में हमने ये जो ये पट्टी रेडी करी हुई है इस पट्टी को ये इस जगह से ये लेस लगी हुई है इसके अंदर हमने यहाँ पे इस जगह बिल्कुल ये किनार पे सिलाई लगाई है। अब इसको हम इसके ऊपर पलटी लगाएंगे और उसके अंदर भी हमने जो ये यहाँ पे सिलाई लगाई हुई है उसी सिलाई के ऊपर सिलाई लगानी है। इस जगह इसको इस तरीके से रख लेते हैं और ऐसे रखने के बाद में यहाँ पे हमें पीछे की साइड में ये सिलाई दिख रही है उसी सिलाई के ऊपर ये सिलाई लगानी है। अब यहाँ पे ये इस जगह बीच में लेस आ जाएगी और ये लेस इस तरीके से यहाँ पे फोल्ड हो जाएगी और ये जितने भी जिगजैग है इसमें लेस के अंदर केवल यही दिखेंगे इसमें बाहर की तरफ, बाकी सारा मार्जिन इसके अंदर बीच में दब जाएगा। अब इसी तरीके से हम यहाँ पे ये पट्टी इसके ऊपर लगा देते हैं पूरे घेर के अंदर। अब यहाँ पे ये मुंह आ गया है जिधर से हमने ये पट्टी लगाना स्टार्ट करा है। अब इसके बाद केवल इस पट्टी को यहाँ पे हम इस जगह से फोल्ड करेंगे और उसके बाद ये जो आगे पट्टी लग रही है इस पट्टी को यहाँ पे लेके आ जाएंगे आगे और ये इतना एक इंच अंदर तक इसको कट कर लेंगे और यहाँ पे कट करने के बाद इसकी एक फोल्डिंग इसके ऊपर इस जगह कर देंगे और ये फोल्डिंग करने के बाद यहाँ पे ये सिलाई वापस आगे कंटिन्यू कर लेते हैं। यहाँ पे एक इंच पीछे की साइड में ये आगे वाली पट्टी का मार्जिन है और इसके बाद इसको इसके ऊपर पलटी लगा देंगे। इस जगह से इसको ऐसे पलटी लगा के और यहाँ पे ये किनार वाली सिलाई लगा देते हैं इस पट्टी के ऊपर।
तो दोस्तों यहाँ पे इस घेर के अंदर ये एक सिलाई से तो इसके ऊपर ये पट्टी लग गई है और इसके बाद यहाँ से हम इसको इस तरीके से अंदर फोल्ड करेंगे। ये पूरी पट्टी अंदर की साइड में फोल्ड हो जाएगी इसके अंदर और इसके अंदर ये इस जगह से ये यहाँ पे घेर के अंदर ये जिगजैग दिखेंगे केवल इस लेस के, और उसके बाद ये सारी पट्टी इसके अंदर चल जाएगी। अब ये जो पट्टी है अंदर की साइड में, इस पट्टी को यहाँ पे हम ये जो किनार वाली सिलाई है इसी सिलाई के ऊपर हम यहाँ पे ये सिलाई लगाएंगे और इस पट्टी को यहाँ पे इसके ऊपर फिक्स कर लेंगे। दोस्तों इससे बहुत ही अच्छी फिनिशिंग आएगी इसके अंदर। और अब इस पट्टी के अंदर हमें यहाँ पे कहीं कहीं पे ये बीच बीच में ये बारीक बारीक सल डालने पड़ेंगे, क्योंकि यहाँ पे ये जो घेर होता है दोस्तों इसको मैं रख के बताऊंगा। इसके अंदर यहाँ पे चांद वाले शेप में इसमें गोलाई होती है घेर के अंदर। ये यहाँ पे ऑटोमेटिक इसमें सामने दिख जाएगा कि यहाँ पे सलवट डालने की ज़रूरत है। अब ये इसी तरीके से दोस्तों आगे तक ये जो भी पट्टी लगी हुई है इस पट्टी के अंदर यहाँ पे नीचे की साइड में भी हमें ये ध्यान रखना है, ये यहाँ पे मार्जिन इसके ऊपर फोल्ड नहीं रहेगा। नीचे की साइड से भी हमें मार्जिन को इस तरीके से खींच के रखना है और ऊपर की साइड में भी ये जो पट्टी है इसको भी बराबर रखना है।
तो दोस्तों फाइनली यहाँ पे मैंने इस lehenge के घेर के अंदर पट्टी और ये लेस लगा के कंप्लीट कर लिया इस lehenge को। और जो मैंने आपको बताया था इस lehenge के अंदर नीचे घेर के अंदर गोलाई है, तो ये गोलाई दोस्तों आपको इस video के अंदर दिख रही होगी कि इसके अंदर कितनी गोलाई है, इसीलिए मैंने यहाँ पे बारीक बारीक सलवट डाले हैं पट्टी के अंदर गोलाई देने के लिए। दोस्तों आपको और भी lehenge बनाने सीखने हैं तो मैंने अपने चैनल पर प्लेलिस्ट बना रखी है, उधर से आप जाके प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं।